आप देख रहे हैं बातों बातों में आज हम बात करेंगे धर्म के बारे में धर्म की व्यक्या क्या है धर्म किसे कहते हैं हमारे साथ है पुराततव वेता राजिंदर सिंग राणा क्या कहेंगे राणा सब धर्म के बारे में क्या अपकी राय है क्या व्यक्या है धर्म की रखते हैं और धर्म की अलग अलग ब्याख्याय रखते हैं धर्म का सिधा-सिदा जो मतलब है वहां जो हम ND ale करते हैं वही लुड धर्म है क्यां और कि जैसा लोक में देखते हैं की आज हमारे जितने भी प्रिसुभी के अंदर जितने भी मानौ나हर उसमाज हैं उनके अपने कोई विशेष उपास्य देव होते हैं, उपास्य अपास्ना के अलग-अलग पद्देतियां होती हैं, उनके अपने अपने आचार होते हैं, अपने अपने विश्वास होते हैं, तो इन सब को लेकर के जो एक मनें जिसे संगुल जो बनता है उसको धर्म कहते हैं और धर्म के जो मुख्यत है अगर हम धर्म को जब देखते हैं तो उसके जो तीन भाग होते हैं पहला भाग होता है उसका जैसे कर्मकांड किसी भी धर्म का पहला जो कर्मकांड होता है कि आपने नहाना है तो कैसे नहाना है पूजा करनी है तो किस तरह से पूजा करनी है खड़े होके पूजा करनी है या बैठ करके पूजा करनी है तो ये पहला जो हिसा है और किस से पूजा करवानी है उसमें कोई मीडियेटर जैसे मौलवी है पंडित है या जो पादरी होते ह सब्सक्राइब करया है दोसरा कि हीसा होता है कि गुसका फिलोस्पी क्या है है इससे कहते हैं कि अलगर्ण धर्मों की मनेतां हैं एक कि या इसलाम सब्सक्राइब करते हैं हमारे हिंदू धर्म में क्या है कि हां एक इस वर बाद भी है और बहुत यहीं फींद भी है और बहुत सारे रिविदर्द ooh पोजा करते हैं जब कि वहां इस्वास करके इसलाम में एक से ज्यादा ऐस वर की या इलाहों की जो स्र कुनल करते हैं तो इसलिए वहां औरБ देवताओं की पूजा करने के और में उन्सार के सबसे बड़ा पाप घंदू सनात अंदर में ऐसा कुछ नहीं हैं उन्सक्तिय कि पूजा करते हैं और तीसरा जो फलसपे के बाद जो जो तीसरा जो चीज है वो है आचरन तो आचरन हम कैसे करते हैं जो अपने धर्म के जो हम जो जिस भी किसी धर्म या पंत या मत या मज़ा वो मानते तो तीसरा हिस्सा होता आचरन तो आचरन में आपका जो कहते हैं कि धर्म जलकता है आचरन में आप कैसे हैं आपके जो धर्मिक मानताएं कैसी हैं आपका कर्मकांड कैसा है तो यह सब कुछ जो जा करके अंत में जो आचरन से ही आदमी को जाना जाता है और इसलिए हमारे तो जो सनातन धर्म है यहां पे धर्म के किसी भी दूसरे पक्ष की बजाए आचरण को ज्यादा महत्तु दिया गया है कि हमारा आचरण कैसा होना चाहिए और इसी आचरण को देखते हुए कि अधे जो मनुमाराज है उन्होंने मनुश्मृति में धर्म के जो दसलक्षण बताए color क की और जोंने धर्म की जो दसलक्षण बताए-इसained' है अपने दृड रहना किसी चीज पर स्वार है दम है यानि इंद्र्यों का viewpoint कर दमन करना है आश्टेय है चूरी नंसका कर ना है ऑर सीडरे और बाहर की सफाई एक सफाई होते वेकेय। बाहर की लेकिन अंदर से भी अपने को सी बिद्री और अपनी इंद्रियों पर निग्रे रखना, दीर बित्या और अपने जो बिद्या, अपने को बिद्या जिसे कहते हैं कि ग्यान के नूलेज विष्टम वो अपने में रखना, वी करत है यह दस धर्म के उन्होंने मोटे मोटे लक्षन बताए बाद में बहुत सारे लोगों ने इसमें पंद्रा करके और भी सारी जो चीज़ें जो बताई है ऐसे हम योग में योग एक बहुत बड़ी फिलोस्पी रही है हमारे भारत की तो इसमें जैसे पांच यम और पांच न यह जो पांच यम है ब्रह्मचरिय और उसके बाद जो सौच संतोस स्वाध्याय इस्वर पढ़िधान यह जो पांच जो नियम है तो यह मिलकर के भी दस जो जो कुल जो मिलते हैं तो यह भी धर्म के ही मोटे मोटे अंग हैं जी तो कोई इंसान सिर्फ मंदिर में जाता है यह भी दर मान लेता है यह आचर्म हां यह देखो यह संसक्रति का अंग हो सकता है लेकिन धर्म कांग हम उसे नहीं के सकते हैं धर्म तो मानाव धर्म एक है अब आपने देखा होगा कि जो हम जो हमारे पास जो एक जो आती हैं जिसे हम कहते हैं कि बहुत सारी चीजें हम प्रकटी से सीखते हैं प्रकटी में जैसे आप देखते हैं कि जानवरों में भी दया नाम की चीज होती है जानवर भी एक मनें भी यह सारी जो भावनाएं होती हैं तो यह सारी जो मैंने आपको बता है कि यह बहरी भाग है धर्म का यह मंदर जाना या मस्यच जाना चर्च जाना लेकिन अगर उसके आंतरिक जो मूल्ह हैं तो यह अलग है यह जो मंदर जाना तिलक लगाना या दाड़ी रखना या क्रोस पहणना यह खाली पैचाने हैं कि ताकि मन कोई दूर से देखे ये कोई हिंदू आदमी है या ये मुसलमान आ रहा है ये इसाई है ये हमारे धर्म का प्रत्निदित तो नहीं करते हैं ये हमारी पैचाने हैं और समाज में क्या होता है कि एक बहुत बड़ा जो जो आदमी का जो कि मैं किस प्रकार दूसरे से अलग दिखूं तो यह दिखाने के लिए एक पैचाने हैं और अगर देखा जाए तो यही जो जो पैचाने ये आज की जो सारा जितने भी जो संगर्स है जो असांती है उसका कारण शुक्कारण कारण में धर्म का भी तताकतित जो धर्म है उसका एक बहुत बड़ा रोल रहा है हर कोई जो नहीं दो कोह ही सही है जो जगडा यहीं से शुरू होता है अदर्वायज जो जो धर्म के जो मनू महराज ने या जो मूले छो बत करी है जो धर्म के जो मूले के जो बत किई हैं उननका किसी भी संपरदाई विसेश्ष से कोई कि ऐसा कोई खास प्रियोजन नहीं होता है वो एक ही जैसे होते हैं अब गीता और महाबारत में अगर आप देखें तो धर्म जो धर्म सब वहां सारी डूटी के लिए इनसान के अपने जो करतब्य क्या होते हैं उसके लिए उसके अर्थ में आए तो यह जैसे जो गीता में भ प्रित्वी में जो लॉएन ओर्डर है उस उसको मेंटेन करना ही धर्म कहा गया है जब जब लॉएन ओर असांती अराजक्ता जो फैल जाती है तो वही जो अवतारवाद की जो कल्पना हमारे धर्म की गई है कि कोई अवतार आएगा और फिर से धर्म संस्तापन करेगा तो धर्म संस्तापन में भी क्या आता है कि परित्रानाय सादू नाम बिना सायच दुस्कृताम की धर्म संस्तापन का काम क्या होता है कि दूस्त लोगों का उनको दंड देना और अच्छे लोगों को रक्षन करना ही धर्म है तभी प्रित्वी पर एक सांती इस्तापित हो सकती तो यही अव्तारबाद का भी प्रयोजन रहा है और महावारत में तो कहा गया है कि यतो धर्मस्तत हो जया कि जहां धर्म है, वहीं जय है, किसी दूसरे को परेशान करना, वो सबसे बड़ा अधर्म है, और जो महावारत में एक, जो एक जो श्लोप आता है पुराणों में भी कि अश्तादस पुराने इसू ब्यासस से बचनम दोयम परोपकार आये पूनाया पापाये परपीडनम कि अठारा पुरान डशने के बाद ब्यास ने सिर्फ दो चीजों को कहा कि परोपकार से दूसरे का उपकार करने से बढ़कर कोई पून्य नहीं है और दूसरे को पीड़ा देने से बढ़कर कोई पाप नहीं है तो वहीं धर्म और अधर्म के बीच की जो पून्य और पाप जो है वह वह जो विवाजन है वह इसी में जो धर्म और अधर्म बन जाता है तो आज विश्व में इतनी सी जातियां हैं इतने से पंथ हैं संपरदाय हैं तो हमारे मकसद यह होना चाहिए कि मेरे मेरे किसी धर्म से या धार्मी किरिया से दूसरे को नुकसान न पहुंचे थेस न पहुंचे सबसे बड़ा धर्म तो यह होना चाहिए हम अपने घर में ही धर्म का जो भी इन धार्मिक तत्तों की जो ऐसी बिचार करें मनन करें और बाहर आ करके हम सारे देशवास ही एक हैं जो हमारा समिदान ही हमारा धर्म होना चाहिए हमारे बारत का जो समिदान ह उसे बढ़कर कोई धर्म नहीं हो सकता है जिसमें कि हर आदमी को देखो हर इंसान को अपने धर्म उसके विचारों की आजाती होनी चीए अगर उससे किसी दूसरे को नुकसान न पहुंचता अब होता क्या है कि सभी धर्म में कि मेरा धर्म सेश्ट है तो मैं जाकर के दूसरे के सथने का गला काट लो तो किसी ने चूट नहीं देनी चैना की आप इस्वर में विश्वास करते हो कि नहीं उसने का भाई ना तो मैं हा कह सकता ना ना कह सकता ओशका हे बेका황 मूर्कता है तो यह सारी जो चीजें हें जो जैसा मानता है उसको मानने दो और लेकिन अपने को अपने जो धार्मिक जो आपनी जो आईडियोजी है यह मत यह कहने का किसी को हक नहीं होना कैई कि नहीं जो मैं और जो तुम कहे है वो गलत है और इस पर हम जो समाज है स्वतंत्र kulli SH तो धर्म की व्याक्या के बारे में आपने सुना इस पूरी रिपोर्ट पर अपनी राय कमेंट्स के माध्यम से जरूर हमारे तक बेजें और आपको रिपोर्ट पसंद आती है तो इसे शेर और लाइप जरूर करिएगा